नमस्कार, News@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं अमृत उपाध्याय। आइए सबसे पहले आज की हेडलाइंस पर डालते हैं नजर। भारत ने ब्रोकन राइस के निर्यात पर लगाया प्रतिबंध, फिलीपींस और चीन पर दिखेगा प्रभाव। चावल के उत्पादन में पहले स्थान पर है चीन। 7 से 20 सितंबर के बीच ग्रामीण विकास मंत्रालय का चलेगा कैंपेन। स्वयं सहायता समूह में शामिल कराने की प्रक्रिया में तेजी लाना है मकसद। साल 2011 में लॉन्च हुई थी योजना। और प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान लॉन्च, साल 2025 तक रखा गया उन्मूलन का लक्ष्य। रॉबर्ट कोच ने की थी टीबी के बैक्टीरिया की खोज। चलिए खबरों की शुरुआत करें उससे पहले एक बार फिर बता दूं कि अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए Amrit Upadhyay 007 Telegram channel पर जाइए, जहां इसकी पीडीएफ रोजाना अपडेट होती है। खबरों की शुरुआत करते हैं। केंद्र सरकार ने ब्रोकन राइस के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसका मकसद घरेलू स्तर पर उपलब्धता बढ़ाना है। इससे पहले गैर बासमती राइस के निर्यात पर 20% एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी गई। ये नोटिफिकेशन डीजीएफटी यानी director general of foreign trade ने जारी किया है। इस मामले में विदेशी व्यापार नीति 2015 से 2020 के प्रावधानों के लागू न होने की बात कही गई है। भारत द्वारा चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने से वैश्विक स्तर पर कीमतें बढ़ने के कयास लगाए जा रहे हैं। दुनिया में चावल के सबसे बड़े आयातक चीन और फिलीपींस पर इन बढ़ती कीमतों का प्रभाव देखा जाएगा। चीन भारत के ब्रोकन राइस के सबसे बड़े आयातकों में शामिल है। आपको बता दें कि चावल दुनिया की बड़ी खाद्यान्न फसल है। चावल के उत्पादन के लिए उच्च तापमान, उच्च आर्द्रता और वर्षा की जरूरत होती है। इसका उत्पादन ऐसी जलोढ़ मिट्टी में होता है जो पानी को संचित कर सकती है। चावल के उत्पादन में चीन पहले पायदान पर है, भारत दूसरे स्थान पर आता है। भारत में चावल के उत्पादन में पश्चिम बंगाल पहले स्थान पर है। इस खबर की जरूरत को समझने के लिए साल 2020 में UPSC की पीटी परीक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर कीजिए। सवाल पूछा गया था, यह फसल उपोष्ण प्रकृति की है, उसके लिए कठोर पाला हानिकारक है। विकास के लिए इसे कम से कम 210 पाला रहित दिवसों और 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता पड़ती है। हल्की सुअपवाहित मृदा जिसमें नमी धारण करने की क्षमता है, उसकी खेती के लिए आदर्श रूप से अनुकूल है। यह फसल निम्नलिखित में से कौन सी है? कपास, जूट, गन्ना या फिर चाय? इस सवाल का जवाब भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा 7 से 20 सितंबर के बीच देश भर में एक कैंपेन चलाया जा रहा है। इसका मकसद गरीब ग्रामीण महिलाओं को महिला एसएचजी यानी स्वयं सहायता समूह में शामिल कराने की प्रक्रिया में तेजी लाना है।
इस कैंपेन के दौरान हर गांव के महिला संस्था के सदस्य अपने साथ एक दोस्त या पड़ोसी को लेकर आएंगे जो स्वयं सहायता समूह का हिस्सा न हो। इन लोगों को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत दीनदयाल अंत्योदय योजना के स्वयं सहायता समूह के फायदों के बारे में बताया जाएगा। आपको बता दें कि आजीविका राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को साल 2011 में लॉन्च किया गया था। साल 2015 में इसका नाम बदलकर दीनदयाल अंत्योदय योजना किया गया। इसमें विश्व बैंक द्वारा भी निवेश किया गया। इसका मकसद वित्तीय सेवाओं तक पहुंच बढ़ाकर ग्रामीण गरीबों को सतत रोजगार के अवसर मुहैया कराना है। इसका अंतिम मकसद है गरीबी को दूर करना। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान लॉन्च किया। इसके जरिए भारत ने टीबी उन्मूलन के लिए साल 2025 तक का लक्ष्य रखा है। वहीं एसडीजी 3.3 में 2030 तक टीबी को खत्म करने की बात की गई है। डब्ल्यू एच ओ की एंड टीबी स्ट्रेटजी 2016 से 2035 के लिए लॉन्च की गई है। इस विजन को पहली बार साल 2018 में नई दिल्ली में आयोजित एंड टीबी समिट में दिया गया था। इस मौके पर राष्ट्रपति ने निक्षय मित्र पहल भी लॉन्च की, जो कि टीबी के मरीजों को अतिरिक्त सहायता मुहैया कराएगा। इस पहल के अंतर्गत लोगों को निक्षय मित्र बनने का अवसर दिया जाएगा, जो टीबी के मरीजों को अडॉप्ट करेंगे और उनके न्यूट्रिशनल, डायग्नोस्टिक, वोकेशनल और मेडिसिन की ज़रूरतों को पूरा करेंगे। आपको बता दें कि टीबी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया द्वारा फैलने वाली बीमारी है, जो मुख्यतः लंग्स को प्रभावित करती है। यह दवाइयों से ठीक हो सकती है, लेकिन जागरूकता के अभाव में हमारे समाज के लोग टीबी मरीजों से दूरी बनाए रखते हैं, जिसके चलते उनकी देखभाल ठीक से नहीं हो पाती। निक्षय मित्र समाज में फैले इस स्टिग्मा को दूर करने की दिशा में एक कदम है। साल अठारह में 24 मार्च के दिन डॉक्टर रॉबर्ट कोच ने घोषणा की थी कि उन्होंने टीबी के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया की खोज की है। 24 मार्च के दिन हर साल विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। शोधकर्ताओं की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने साइबर कॉकरोच तैयार करने का दावा किया है। साइबर कॉकरोच से मतलब कीट और मशीन से मिलकर बने कॉकरोच से है। इन कीटों के मूवमेंट्स को इंटीग्रेटेड सर्किट के द्वारा नियंत्रित किया जा सकेगा। इन्हें ऐसे क्षेत्रों में सर्विलांस के लिए प्रयोग कर सकते हैं जो इंसानों के लिए सुरक्षित नहीं है। इन क्षेत्रों में अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू और एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग शामिल है। इस एक्सपेरिमेंट के लिए वैज्ञानिकों ने मेडागास्कर कॉकरोच का प्रयोग किया है, जो कि कॉकरोच की सबसे बड़ी प्रजाति है। साथ ही इन्हें साउंड करने के लिए भी जाना जाता है, जो कि ये डिस्टर्ब होने पर करते हैं। साइबर कॉकरोच में वैज्ञानिक एक थ्री प्रिंटेड बैकपैक को कॉकरोच के नर्व सिस्टम में जोड़ देते हैं, जिससे इनके लेग्स मूवमेंट को कंट्रोल किया जाता है।
आइए देखते हैं आप जल्दी से आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, भारत ने टीबी उन्मूलन के लिए किस साल का लक्ष्य रखा है? 2024, 2025, 2030 या फिर 2023? अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 24 मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया है। नीचे दिए गए कूटों की सहायता से सही कथन चुनिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, तथा न तो एक और न ही दो। आइए देखते हैं कल जो सवाल मैंने अपने बुलेटिन में पूछा था उसके जवाब क्या हैं। पहला सवाल था, अक्सर खबरों में रहने वाला क्रीमैक किससे संदर्भित करता है? अपराधों का रिकॉर्ड रखने वाला सॉफ्टवेयर, अंतरिक्ष में सूचना देने के लिए तैयार किया गया नेटवर्क, सेना का लड़ाकू विमान या फिर एप्पल कंपनी का उन्नत कंप्यूटर। और सही जवाब है इसका ऑप्शन है अपराधों का रिकॉर्ड रखने वाला सॉफ्टवेयर। अगला सवाल था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान के मूलभूत सिद्धांत की व्याख्या संसद ने की है। भारत में एकल नागरिकता का भी प्रावधान किया गया है। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। आप में से ज्यादातर लोगों के जो जवाब मिले हैं कमेंट बॉक्स में वो सही हैं। उम्मीद है आज पूछे गए सवालों का जवाब भी कमेंट बॉक्स में आप दीजिएगा। आपको ये पहल कैसी लग रही है, ये बुलेटिन कैसा लग रहा है, इसके बारे में भी ज़रूर आ, लिखते रहिए, कमेंट बॉक्स में बताते रहिए, कुछ फीडबैक देते रहिए। उम्मीद है आपको ये पहल अच्छी लग रही हो और अच्छी लग रही हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। ठीक से पढ़ाई कीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए। कल कंपाइलेशन के साथ मुलाकात होगी, पूरे हफ्ते के कंपाइलेशन के साथ मुलाकात होगी रात 9 बजे। अपना ख्याल रखिए, नमस्कार।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।